Hello guys, I welcome you once again in the second video about prepositions. So जैसा कि आप देख रहे हैं, जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हमने बात की थी PREPOSITIONS के बारे में, उनके बारे में जानने की, डेफिनेशन के बारे में, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो हम उस वीडियो में जो हमने छोड़ा था वो प्रीपोजिशन ऑन पे हम पहुंच गए थे, तो फिर वहाँ से आज हम कंटिन्यू करेंगे। तो जैसा मैंने आपको बोला था कि प्रीपोजिशन जो ऑन है हमारा, तो ये ऑन मैंने पिछले वीडियो में भी आपसे बात की थी इस बारे में। तो ये कहाँ पे इस्तेमाल होता है, तो जब आपको actual point of contact, actual point of contact दिखाना हो तो वहाँ पे आपको ये प्रीपोजिशन इस्तेमाल करनी होगी। तो मैंने एक एग्जांपल भी आपको दी थी, जैसे मैंने एक रैट लिया था, एक आ, मकान के ऊपर एक रैट ऐसे रखा था, तो फिर वो यहाँ किसी सरफेस पे जाके यहाँ पे इसके साथ टच कर रहा होता है, तो that is actual point of contact. तो इसके बारे में हमने जाना था। उसके बाद मैंने दूसरी बात कही थी ऑन के बारे में, तो वो थी कि ये तब इस्तेमाल होता है ये प्रीपोजिशन जब कोई चीज़ कितने डायमेंशन ऑक्यूपाई करती है, दो डायमेंशन ऑक्यूपाई करती है, यानी लेंथ एंड ब्रेड्थ। तो वो भी मैंने आपसे बोला था, जैसे कि मान लो अब अगर हम एक टेबल लेंगे तो उस पर कोई बुक रखी थी, जो मैंने एग्जांपल दी भी थी, तो जो ये टेबल है इस पर ये बुक रखी हुई है, तो इस बुक ने ऑक्यूपाई किए है यहाँ पे लेंथ और ब्रेड्थ, तो इसीलिए हम लिखेंगे a book is on the table. तो ऑन इसके साथ इसलिए भी आएगा क्योंकि यहाँ पे ये इसके साथ कांटेक्ट में है। तो आ, और इसके साथ और एक चीज़, तो लेंथ और ब्रेड्थ इसने यहाँ पे ऑक्यूपाई किया है, तो ऑन यहाँ पे भी आएगा। उसके बाद जो आज के वीडियो में हम ऑन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो ये है कि ये इस्तेमाल होता है और जगह कहाँ पे, जहाँ आपको डिस्क्राइब करने हो डेज और डेट्स। तो यहाँ पे देख लीजिए एग्जाम्पल में डेज और डेट्स, दिन या कोई तारीख बतानी हो तो उन, उनको डिस्क्राइब करने के लिए कौन सी प्रीपोजिशन इस्तेमाल होती है, वो ऑन होती है। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल में दिया है he will go there on Friday. तो यहाँ पे ये फ्राइडे जो है ये दिन का नाम है गाइस, तो यहाँ पे हम कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, प्रीपोजिशन ऑन का इस्तेमाल होगा। तो आ, आगे चलते हुए इसी के साथ जो डेट्स का, जो डेट्स के लिए इस्तेमाल होता है तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, तो जैसे यहाँ पे मैंने एग्जांपल में दिया है I was born, तो यहाँ पे क्या आएगा, ऑन फिफ्थ ऑफ नवंबर 1999। तो ये फिफ्थ ऑफ नवंबर 1999 क्या है, डेट है। तो ऐसे जब आपको एग्जाम्स में डेट दी गई हो तो प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करना हो तो आपको कौन सा प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करना है, तो ऑन के प्रीपोजिशन का आपको इस्तेमाल करना है। तो इसी तरह आगे चलेंगे तो ये जो प्रीपोजिशन ऑन है ये और जगह पे इस्तेमाल होता है, तो वो क्या है, ये डिस्क्राइब करता है डिवाइसेस को भी और मशीन्स को भी। जैसे आपके पास फ़ोन है या कंप्यूटर है, तो ये डिवाइसेस है तो इनके साथ कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल होगा? इनके साथ भी जी हाँ ऑन ही इस्तेमाल होगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे आपको दूंगा I am on the phone, तो ये फोन जो है तो ये एक तरह का डिवाइस है, इसीलिए हमने प्रीपोजिशन इसके साथ क्या इस्तेमाल करना है, ऑन प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करना है। तो एग्जाम, एग्जाम्स में भी आपको ऐसे ही वहाँ पे कुछ ये एमसीक्यूज दिए जाएंगे या ऐसे आपको ये ब्लैंक्स में दिए जाएगा, या कभी-कभार आपको इसमें सेंटेंस करेक्शन के बारे में भी पूछा जाएगा, क्योंकि सेंटेंस करेक्शन में भी वहाँ पे जैसे I am वहाँ पे लिखा होगा इन द फोन, तो आपको सेंटेंस करेक्शन के बारे में पूछेंगे तो आपको उसको करेक्ट करना है, तो वहाँ इन नहीं, वहाँ पे क्या आएगा, ऑन आएगा, क्योंकि ये जो फोन है एक तरह का डिवाइस है तो इसके साथ ऑन ही आता है। तो इसी तरह अगर, अगर आप देखेंगे दूसरी हमने एग्जाम्पल इसमें ली है, क्योंकि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से हम बेहतर तरीके में समझ, ये, ये चीज़ समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पे I was watching a serial, मैं एक सीरियल देख रहा था, तो किस पे देख रहा था, ऑन टीवी। तो ये टीवी जो है ये भी एक तरह का एक डिवाइस है, तो इसीलिए यहाँ पे भी कौन सा प्रीपोजिशन हमने इस्तेमाल किया है, ऑन का इस्तेमाल किया है। इसी तरह इस एग्जाम्पल में भी we do sums, तो हम जो सम्स करते हैं, जो हम एडिशन करते हैं, तो वो कैसे हम करते हैं, वो हम कैलकुलेटर पे करते हैं। तो कैलकुलेटर भी एक तरह का क्या है, डिवाइस है। तो कैलकुलेटर के बारे में कहा गया है तो एक तरह का डिवाइस है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑन प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करेंगे। तो आगे चलते हुए अगर और एक एग्जाम्पल पे हम जाएं तो यहाँ पे मैंने आपको दिया है she is on computer. तो ये कंप्यूटर भी इसी तरह गाइस एक तरह का डिवाइस है, एक तरह की मशीन है, तो इस, इसलिए इसके साथ भी कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल होगा, ऑन ही यहाँ पे भी इस्तेमाल होगा। तो गाइस जल्दी से हम इस ऑन के बारे में थोड़ा सा रिवाइज रिवीजन कर लेते हैं याद रखने के लिए। तो एक्चुअल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट दिखाता है ये हमें, और क्या दिखाता है हमें ये, जब किसी चीज़ ने टू डायमेंशंस ऑक्यूपाई किए हो, लेंथ एंड ब्रेड्थ, और डेज एंड डेट्स के लिए इस्तेमाल होता है, और किसके लिए इस्तेमाल होता है, डिवाइसेस एंड मशीन्स के लिए। और पांचवी चीज़ जिसके लिए इस्तेमाल होता है वो है बॉडी पार्ट्स। तो हाँ गाइस, अगर आपको एग्जाम में कहीं पे भी आ, किसी जगह ये पूछा जाएगा कि आ, ऐसे पूछा जाएगा अ ब्रिक या कुछ भी, जिस कोई सेंटेंस दिया हो जिसमें किसी बॉडी पार्ट का नाम आएगा, जैसे कि इस वाले सेंटेंस में आप देख रहे हैं यहां पर लेग का इस्तेमाल किया हुआ है, तो एक बॉडी पार्ट है, इसलिए इस सेंटेंस में जो प्रीपोजिशन का इस्तेमाल होगा वो भी ऑन का ही होगा, क्योंकि ऑन प्रीपोजिशन बॉडी पार्ट्स को डिस्क्राइब करने के लिए यहां पर बॉडी पार्ट्स के साथ भी आता है। इसी तरह और एक चीज आपको याद रखनी है, वो क्या है, वो है गाइज ये जो हमारा प्रीपोजिशन ऑन है ये किसके साथ इस्तेमाल होता है? ये स्टेट ऑफ बीइंग भी हमें दिखाता है। स्टेट ऑफ बीइंग का मतलब है ये हमें मूड दिखाता है, यानी किस कंडीशन में है कोई चीज, तो ये हमें वो चीज भी दिखाता है। तो जैसे कि यहां पे मैंने लिखा है गोल्ड इज ऑन डिमांड, तो इन दिनों क्या चल रहा है? हाँ इन दिनों, हाँ ऑब्वियसली इन दिनों शायद सर्दियां चल रही है, लेकिन यहां पे क्या है, गोल्ड इज ऑन डिमांड। तो यहां पे आजकल तो जो गोल्ड के प्राइस ऑब्वियसली वो डिक्रीज भी हुए हैं इन दिनों, तो जो गर्ल्स हमारी जो स्टूडेंट्स होंगे वो शायद इस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान देंगे। तो यहाँ पे गोल्ड का प्राइस जो है वो इन दिनों कम हुआ है, तो इसलिए वो डिमांड में इन दिनों ज़्यादा है। जो इकोनॉमिक्स में भी आप पढ़ लेते हैं डिमांड एंड सप्लाई का रिलेशनशिप, तो यहाँ पे गोल्ड इज ऑन डिमांड, तो ये इसकी स्टेट इन दिनों क्या इसकी है, स्टेट है कि आज इन दिनों ये डिमांड में है। तो जब ये स्टेट ऑफ बीइंग किसी चीज की आपको दिखानी हो तो तब आपको गाइस क्या करना है, प्रीपोजिशन ऑन का इस्तेमाल करना है। इसी तरह स्टेट ऑफ बीइंग के बारे में और एक एग्जांपल से हम जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि यहां पे मैंने दिया हुआ है guys, the batsman was on fire. तो ऑन फायर का मतलब जो होता है, इसका मतलब है एनर्जेटिक या एंथुजियास्टिक। तो कोई भी बैट्समैन जो आ, कल आ, शायद आ, उसने अच्छी बैटिंग की होगी, बहुत ही एनर्जी के साथ बैटिंग की होगी, तो हम कहेंगे ये उसकी स्टेट ऑफ बीइंग थी। तो जो ये स्टेट ऑफ बीइंग यहां पे है, तो आ, उसके लिए हम उसको डिस्क्राइब करने के लिए यहां पे कौन सी प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करना है गाइस, वो है ऑन। तो मेरे ख्याल से इतनी सारी चीजें काफी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वहां पे अगर प्रीपोजिशन ऑन के बारे में कुछ भी पूछा जाता है तो वो इन्हीं में से जाके पूछा जाएगा। इसी तरह आगे बढ़ते हैं तो यहां पे हमारे पास और एक पेयर ऑफ प्रीपोजिशंस है गाइस, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया था कि हमारे पास तो बहुत सारे प्रीपोजिशंस है, हमारे पास ढेर सारी प्रीपोजिशंस है, लेकिन हम खाली उन पे कंसंट्रेट करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहती है। वरना पढ़ाने को तो बहुत सारा कुछ है, लेकिन बहुत सारी किताबें कंसल्ट करके, बहुत सारे सोर्सेज को कंसल्ट करके जो प्रीवियस एग्जाम्स में जो ट्रेंड्स रही है तो उनसे जाके लेके हम ये सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पे लाते हैं। तो एक आसानी इससे आपको भी हो जाएगी। तो गाइज़ अजान हो रही थी, इसीलिए हम थोड़ी सी ब्रेक लेनी पड़ी बीच में। तो इसके बाद गाइज़ जो हम पढ़ रहे थे प्रीपोजिशंस के बारे में, हमारे पास और एक पेयर है प्रीपोजिशंस प्रीपोजिशंस का, एक है इन और दूसरा है इन टू। अब अब बहुत सारे ये सोच रहे होंगे सर हमने तो शायद ये इन, इन तो जो है वो हमने आ, कल शायद पढ़ा था डेमो लेसन में या कहीं पे जाके पढ़ा था। तो ये इन या इन टू या कोई भी प्रीपोजिशन हम इनको फिर से रिपीट करेंगे क्योंकि एक जगह पे इनका एक इस्तेमाल होता है और दूसरी जगह पे इनका दूसरा इस्तेमाल होता है, तो that is why they get repeated. So here तो हम इन पे आ जाते हैं। तो ये इन कहाँ पे इस्तेमाल होता है, जैसा कि आ, आपको कल कल के वीडियो में हमने बोला था कि ये थ्री डायमेंशंस के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे किसी चीज़ ने ऑक्यूपाई किए हो थ्री डायमेंशंस। अब मान लीजिए ये हमारा बॉक्स है, थ्री डायमेंशन है इसके, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट है इसकी। आ, तो इस कोई चीज़ जब इन तीनों डायमेंशंस को ऑक्यूपाई करेगी तो उस उस समय हम कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, उस समय हम इन का इन का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन ये कल वाला यूजेज है, लेकिन आज हमें इसके बारे में और थोड़ा सा जानना है, क्योंकि आज जो इसके साथ ये वाला है, जो इनटू वाला है, ये इसके साथ पेयर इसलिए हुआ है क्योंकि इसका यूजेज इसके साथ थोड़ा सा आज मेल खाता है। कैसे, वो आप अभी इसमें देखेंगे। तो हम यहां पे देखेंगे जो ये इन है ये कहां पे इस्तेमाल होता है। हाँ, आपने देख लिया, जैसे कि मैंने यहां पे क्यूबॉइड बनाया हुआ है, तो इसमें एक मैंने फॉर एग्जांपल मैंने एक डस्टर रखी है, तो मैंने एक डस्टर रखी है, इसमें इरेजर रखा है, तो ये इरेजर जो है वो स्टैटिक होगा। तो गाइस ये जो इसके इंटीरियर में है, ये डस्टर इस क्यूबाइड इस थ्री डायमेंशनल स्पेस के इंटीरियर में है, तो इंटीरियर में जब ये है, लेकिन इंटीरियर में क्या है, रेस्ट में है गाइस। तो जब कोई चीज किसी थ्री डायमेंशनल स्पेस में होगी और फिर इंटीरियर इसके अंदर होगी, रेस्ट में होगी, जब ये रेस्ट में होगी गाइस, तो उस समय हम कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, इन का प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे। तो जब भी आपको ये एग्जाम्स में पूछा जाए ऐसे कोई चीज जो स्टैटिक होगी, थ्री डायमेंशनल स्पेस में होगी, तो आप निश्चित होके कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, इन का प्रीपोजिशन है इस्तेमाल वहां पे करेंगे गाइस। तो उसके बाद यहां पे और एक प्रीपोजिशन इसके साथ है, पियर्ड है, इन टू है। तो आप देख रहे हैं अगर हम इन प्लस टू करें तो निकलता है हमारा इन टू। इसका मतलब कोई चीज थ्री डायमेंशनल स्पेस में भी जाती है, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट में जाती है, और उसके बाद उसके साथ कोई और चीज जुड़ी हुई है। तो ये जो दूसरी चीज इसके साथ अभी जुड़ी हुई है गाइस, तो वो इस टू से जुड़ी हुई है, वो क्या है, मोशन। तो जब कोई चीज थ्री डायमेंशनल स्पेस में जाए लेकिन जाते समय वो मोशन में आ जाए, जाते समय वो मोशन में आ जाए, हरकत में आ जाए, तो उस समय उसके साथ कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करना है, इनटू। जैसे आप गाइस इस यहां पे एग्जाम्पल में देख रहे हैं, the goat jumped into the well. तो यहां पे जो गोट है उसने जंप किया, तो कहां जंप किया, तो वेल में किया। तो गाइस थ्री डायमेंशनल स्पेस है, और जब इसमें जंप किया तो क्या आ गई, तो इस समय जो गोट है वो किस में आ गई होगी, वो उस समय मोशन में आ गई होगी। तो जब मोशन में आ गई तो यहां पे इसीलिए कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल किया है, इनटू का जो प्रीपोजिशन है वो इस्तेमाल किया है गाइस। तो सिंपल सी बात है कि जहां पे भी कॉन्सेप्ट ऑफ मोशन हो, जहां पे मोशन के बारे में सेंटेंस में पूछा गया हो, उसके बारे में बात सॉरी बात की गई हो, तो वहां पे आप कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे गाइस, तो इनटू वहां पे जाके आप इस्तेमाल करेंगे।
हाँ, तो यहाँ पे मैंने इस इनटू के बारे में और एक चीज दी हुई है। यहाँ पे गाइस आप देख लीजिए, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ ये इनटू जो है, आ, यहाँ मैंने एक एग्जाम्पल दी है, ही एंटर्ड द रूम। यहाँ पे अगर मैं डैश रखूँ तो सारी के सारे अभी लिखेंगे। हाँ ठीक है, जो हमने रूल पढ़ा अभी, अब इनटू का तो यूजेज ही यही है, जब कोई चीज मोशन में आ जाएगी तो यहाँ पे तो क्या आएगा, तो यहाँ पे इनटू आ जाएगा। ठीक है, तो जब कोई एंटर करेगा, ये ही मान लो हम लेते हैं, सपोज ये कोई है साहिल है, तो साहिल का मतलब यहाँ पे ही, तो जब साहिल है एंटर्ड द रूम, वो किसमें चला गया, रूम में चला गया। तो जब ये चलेगा जाहिर सी बात है मोशन आ जाएगी। हाँ ठीक है, मोशन आ गई, तो इस, इस, इस हिसाब से तो यहाँ पे इनटू इस्तेमाल होना था, हो चुका है। लेकिन क्या ये गाइस यहाँ पे सही है? जी, जी नहीं, यहाँ पे सही नहीं है। इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है ये सेंटेंस जो है ये इल फॉर्म्ड है, क्योंकि लिंग्विस्टिकली हम किसी सेंटेंस को करेक्ट और रॉन्ग नहीं कह सकते, राइट और रॉन्ग नहीं कह सकते। तो लिंग्विस्टिक टर्म्स में गाइस खाली क्या बोला जाता है, या बोला जाता है इल फॉर्म्ड, जो जो ग्रामेटिकली सही नहीं, नहीं हो, तो जो सही हो उसको बोला जाता है वेल फॉर्म्ड। तो यहाँ पे गाइस आपने बिल्कुल, अ, रूल का इस्तेमाल करके आपने देखा था यहाँ पे, हाँ ठीक है, एंटर किया इसने रूम में तो मोशन आ गई, तो इनटू का इस्तेमाल किया था, लेकिन ये, अ, ये इसका गलत यूजेज है, यहाँ पे इनटू नहीं आएगा। अगर यहाँ पे मोशन का कॉन्सेप्ट था भी लेकिन इनटू फिर भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा तो वो हम जानने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी कभार वो एग्जामिनर्स क्या करते हैं, वो आपको यही, अ, इसी तरह के, अ, एमसीक्यूज किसमें देते हैं या इसी तरह के क्वेश्चंस देते हैं एग्जाम्स में। क्यों? क्योंकि ये एक्सेप्शंस होती है टू द रूल्स, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा। तो सेंटेंस करेक्शन में आपको ऐसे ही आ सकता है। वो क्या कर सकता है एग्जामिनर, आपको ये वाला सेंटेंस देगा ऐसे लिख के, he entered into the room, और फिर बोलेगा करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस। तो जब आपको करेक्शन बोल लेंगे तो आप, अ, सबों को पता है, हाँ भाई ये तो ठीक है लेकिन है गलत। क्यों है गलत? क्योंकि जो वर्ड एंटर है, जो वर्ड हमारा एंटर है, इसके साथ कोई प्रेपोजिशन नहीं आती। तो हमारे पास एक क्लास ऑफ वर्ड्स होती है जो अपने साथ कोई भी प्रेपोजिशन नहीं लेते। इनटू क्या, इसके, इसके बगैर भी कोई भी प्रेपोजिशन नहीं लेते, क्योंकि हमारे पास एक सेपरेट क्लास ऑफ, अ, ये है, अ, वर्ड्स है, वो अपने साथ कोई भी प्रेपोजिशन नहीं लेते, जैसा यहाँ पे इनटू के बारे में दिया गया है। तो गाइज ये एग्जाम्पल जो है इसको आप याद रखिएगा, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एक्सेप्शन है रूल की और इसमें याद यही रखना है कि जब भी वर्ड एंटर आएगा, चाहे उसकी प्रेजेंट फॉर्म हो, चाहे पास्ट फॉर्म हो या कुछ भी फॉर्म हो, तो वहां पे आपको क्या करना है, वर्ड एंटर आ गया तो आपको यहां पे कोई भी प्रीपोजिशन इस्तेमाल नहीं करना है। तो सेंटेंस करेक्शन में वो ऐसे ही पूछ सकता है। तो यहां पे ये इनटू के बारे में था। तो गाइस आगे चलते हैं अपने वीडियो में। तो यहां पे और एक प्रीपोजिशन हमारे पास और एक पेयर है, जैसा कि बिटवीन एंड एमंग। तो आप देख रहे हैं बिटवीन एंड एमंग है हमारे पास। तो ये बिटवीन जो है, ये बिटवीन जो है ये क्या कर रहा है, ये इन्वॉल्व करता है, ये इन्वॉल्व करता है दो को। ये बिटवीन जो है ये इन्वॉल्व करता है टू, और एमंग जो है ये इन्वॉल्व करता है प्लस टू। इसका मतलब क्या हुआ गाइस, जब भी कोई भी चीज आपको दो के बारे में कही गई हो, दो शख्स हो, दो चीजें हो, दो कुछ भी हो, तो उनके बारे में जब भी कहा गया है तो आप कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, बिटवीन प्रीपोजिशन का इस्तेमाल करेंगे। और जब कोई चीज दो से ज्यादा जिसमें आ जाएं तो उनके बारे में कहा गया हो या उनके बारे में कुछ भी हो जिसमें दो से ज्यादा हो, तो वहां पे आप एमंग का इस्तेमाल करेंगे। जैसे आप यहां पे एग्जाम्पल देख लीजिए, एग्जाम्पल में देखेंगे मैंने लिखा है, और जो मैं एग्जाम्पल्स यहां पे दे, दे रहा हूं तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट रहती है। तो इसी तरह के स्ट्रक्चर भी ये ऐसा ही रहेगा और एग्जाम्स में भी ऐसे ही पूछा जाएगा। हाँ, अगर यहां पे एप्पल है तो यहां पे फ्रूट का दूसरा नाम दिया जा सकता है, लेकिन आ, ऐसे ही कुछ इसी तरह की एग्जाम्पल्स वहां पे दी जाएंगी। जैसे मैंने यहां पे एग्जाम्पल दी है कट एंड डिस्ट्रीब्यूट। हाँ जनाब, काटिए और इस डिस्ट्रीब्यूट कीजिए, बांटिए किसको, इस एप्पल को। तो यहां पे दिया है लास्ट में टू। तो जब ये टू दिया हुआ है तो आपको पता है जब भी कोई चीज हमें दो के बारे में कह, कहा, कह, यहां पे सेंटेंस में कहा गया है, कोई भी चीज जब हमें दो के बारे में कही जाती है तो वहां पे हम क्या करते हैं इस्तेमाल, तो यहां पे बिटवीन, इसीलिए जी हां बिटवीन का इस्तेमाल करना है। तो इसी तरह अगर इसी एग्जाम्पल को हम ले लें, लेकिन यहां पे क्या लिखें, cut and distribute this apple, यहां तक तो सेम है, हाँ गाइस सेम ही है, लेकिन यहां पे टू के बदले में मैंने क्या लिखा है, थ्री। तो जब भी एक इसमें ऐड हुआ तो थ्री आ गया यहां पे, इसका मतलब इन, इसने इन्वॉल्व किए कितने, प्लस टू, तो थ्री आ गए, तीन आए, चार आए, कितने भी आ जाए बाद में, तो उसके लिए कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल होगा गाइस, तो वो होगा एमंग का इस्तेमाल होगा। तो याद रखिएगा जब भी कोई चीज दो के दरमियान होगी तो बिटवीन का इस्तेमाल होगा, और जब भी दो से ज्यादा तो एमंग का इस्तेमाल होगा। लेकिन गाइस एक चीज यहां पे मैंने नोट, हमने ये नोट करके रख, रखनी है, यहां पे मैंने नोट में दिया है यहां पे स्विट्जरलैंड। हाँ एग्जाम्पल है, एक ग्रामर में है, एक एग्जाम्पल दी हुई है, तो मैं उससे मैंने कोट किया है इसको। तो यहां पे दिया था स्विट्जरलैंड, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। स्विट्जरलैंड, हाँ, lies dash Germany, France and Italy. तो आपको दिया गया है, आपको अब इसको इस सेंटेंस के का प्रीपोजिशन देना है। तो कैसे दोगे आप? तो आपको बोला गया है जो स्विट्जरलैंड है वो कहां पे है, वो कहां पे लाई कर रही है, कहां की भाई उसकी लोकेशन है। तो डैश में दिया हुआ है कि बिटवीन है कि अमंग है। हाँ जी हाँ, जैसा कि आपने रूल देखा इसमें तीन आ गए, जर्मनी, फ्रांस और इटाली। जी हाँ, तो तीन आ गए। आप लोगों को लगा होगा कि इसमें कौन सा वाला आएगा, इसमें आएगा अमंग, तो इसमें आएगा अमंग, नहीं नहीं, इसमें नहीं आएगा। तो ये इसकी एक्सेप्शन आप कहें या असल में एक्सेप्शन नहीं है, ये दूसरी चीज है, क्योंकि यहां पे ये तीन नहीं है, ये दो ही है, इसलिए इसका अमंग नहीं आएगा। तो यहां पे भी इसलिए प्रीपोजिशन कौन आएगा जनाब, वो भी आएगा यहां पे भी, यहां पे आएगा बिटवीन। क्यों आएगा बिटवीन सर? तो बिटवीन इसलिए आएगा आ, क्योंकि एक तो ये जो है यहां पे आ, ये फ्रांस और इटली, यहां पे बिटवीन क्यों आएगा? आप तो रूल्स के हिसाब से ठीक चल रहे थे, हाँ तीन आ गए थे यहां पे, जर्मनी एक, फ्रांस दो, इटली तीन, रूल के हिसाब से तो ठीक था कि यहां पे अमंग आना था, लेकिन नहीं आएगा इस वाले में, तो बिटवीन ही आएगा। एग्जाम्स में ऐसे ही एक्सेप्शंस को ही पूछा जाता है, चाहे नरेशंस को ले लें, चाहे एक्टिव पैसिव्स या किसी दूसरी चीज को ले लें, वहां पे एक्सेप्शंस को ही ज्यादा से ज्यादा पूछा जाता है, क्योंकि जो वो होते हैं रूल्स वाले वो तो सबको पता होते हैं। तो ये क्या है यहाँ पे, आ, ये तीन जगह का नाम दिया है, जर्मनी, फ्रांस एंड इटली, लेकिन इसमें फिर भी बिटवीन ही आएगा। क्यों? तो गाइस इसके लिए भी हमें यहां पे फोकस करने की जरूरत है। यहां पे दिया हुआ है फ्रांस एंड इटली, तो ये फ्रांस एंड इटली ये ज्वाइंट है, ये कनेक्टेड है, ये दो वर्ड्स जो है, दो नाउन्स जो है यहां पे, ये कनेक्टेड है by means of a cumulative coordinate conjunction. तो अभी तो कंजंक्शन के बारे में कुछ पढ़ा ही नहीं है, लेकिन यहां पे चूंकि इसका अमल दखल है तो थोड़ा सा इसके बारे में मैं बोल लेता हूं। तो ये कहां से एक ही बनता है फ्रांस और इटली। तो दो एक्सप्लेनेशन होती है, क्योंकि इस, इस वाले सेंटेंस में बिटवीन क्यों आया, ये रूल्स के खिलाफ क्यों चला, क्योंकि यहां पे फ्रांस एंड इटली जो है वो कनेक्टेड है बाय क्युमुलेटिव कोऑर्डिनेट कंजक्शन। तो क्युमुलेटिव कोऑर्डिनेट कंजक्शन कौन सा कंजक्शन होता है, जो दो सब्जेक्ट्स को, जो दो वर्ड्स को क्या करता है, दो फ्रेजेस को ऐड करता है। जी हां, ये ऐड करता है, लेकिन वो वाला ऐड नहीं, वन प्लस वन टू, यहां पे ये वाला ऐड है वन प्लस वन यहां पे, ठीक है, यहां पे ये मान के चलना है, ये वन प्लस वन यहां पे है, ये एक ही है। हाँ, क्योंकि अगर हम ज्योग्राफिकली भी देखें तो जो जर्मनी है वो एक साइड से है और फ्रांस और इटली शायद, हाँ शायद, क्योंकि आप तो ज्योग्राफी पे मेरे आ, मुझसे ज्यादा जानते होंगे। तो ज्योग्राफी में शायद जर्मनी जो है एक साइड में होगी और फ्रांस और इटली एक साइड में होगी, क्योंकि जर्मनी तो बड़ा है, तो ये दोनों एक साइड में होंगे तो जर्मनी एक साइड में होगा। तो इसलिए अगर ये एक है और ये दोनों एक तरफ से है तो ये तो एक और एक, ये तो अभी फिर आ गए कितने, टू आ गए यहां पे, तो यहां पे तो टू आ गए, इसलिए यहां पे इसने दिया है क्या, बिटवीन। तो दो एक्सप्लेनेशन है यहां पे, एक तो ये है, एक मैंने ये कहा कि यहां पे क्यूमुलेटिव कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, वो इन दोनों को मिला के हमें खाली एक ही देता है और एक जर्मनी है तो दो आ गए, तो इस, इस हिसाब से भी दो आ गए, तो यहां पे बिटवीन आएगा। या तो दूसरा जो फैक्ट है, ज्योग्राफिकल फैक्ट है कि ये जो स्विट्जरलैंड है इसके एक साइड में जर्मनी है और एक साइड में फ्रांस और इटली दोनों मिलके हैं, तो फिर भी उस हिसाब से भी ये एक हुआ और ये एक साइड में आ गया, तो इस हिसाब से भी इसके लिए बिटवीन आएगा। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट ये वाली एग्जाम्पल भी है, हाँ गाइस याद रखिएगा। तो उसके बाद हम अपने वीडियो में आगे चलेंगे। तो यहां पे हमें जो दिया है उसके बाद बिसाइड और बिसाइड्स। देखिए आज तक तो हम ये मान के चलते थे शायद कि बिसाइड और बिसाइड एक ही वर्ड है, हाँ इसमें अंतर ही क्या है, इसमें खाली इस ई के पीछे एस है। जी हाँ, आज तक हमें तो यही शायद बताया गया था, लेकिन यहां पे इसकी बहुत बड़ी डिफरेंस है। क्या, जो बिसाइड है वो हमें दिखाता है बाय the side of, ये हमें दिखाता है जो बगल में है, जो हमारे साइड में है। जैसा कि मैं एग्जांपल में आपको देख रहा, यहां पे दे रहा हूं, अगर मैं ऐसे बोल लूं I live beside the stream, तो I live beside, तो कौन सा वाला बिसाइड है, ये वाला बिसाइड आ गया। इसका मतलब हुआ बाय the side of, तो इसका मतलब क्या हुआ, मैं जो नदी है उसके किनारे, यानी उस इस नदी के बगल में रहता हूं। हाँ जी हाँ, ये वही बाय the side of है। और इसके बाद अगर हम इस वाले बिसाइड की बात करें तो ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है इन एडिशन टू, जिसको बोलते हैं इसके अलावा। जैसे एग्जाम्पल में ये क्लियर हो जाएगा गाइस। तो यहां पे एग्जाम्पल में अगर हम देखें, मैंने दिया है I have a TV, हाँ मेरे पास एक टीवी है और बिसाइड्स अ कंप्यूटर, तो उसका मतलब क्या हुआ, मेरे पास टीवी भी है और मेरे पास कंप्यूटर भी है। और इसका मतलब ये हुआ, तो जहां पे हमें ये सेंस देना हो इन एडिशन टू, यानी TV, I have a TV, हम यहां पे ऐसे लिख सकते हैं इन एडिशन टू कंप्यूटर। हाँ मेरे पास, उसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास टीवी भी है कंप्यूटर भी है। तो बिसाइड दिखाता है बाय the side of, और ये वाला जो बिसाइड्स है ये दिखाता है इन एडिशन टू। तो एग्जाम्स में जब आपसे पूछा जाएगा अगर बाय the side दिखाना हो तो ये वाला बिसाइड इस्तेमाल होगा, और अगर आपको दिखाना हो इन एडिशन टू तो ये आपका जो सेंटेंस है वही वहां पे स्ट्रक्चर ही ऐसा होगा कि आपको झट से ये दिमाग में आ जाएगा कि ये मुझे क्या मांग रहा है। तो वहां पे अगर उसने इन एडिशन टू का सेंस मांगा तो वहां पे वो आप क्या लिख के आएंगे, बिसाइड्स। और अब उसके बाद जो हमारा और एक प्रीपोजिशन है पेयर ऑफ PREPOSITIONS है यहां पे वो है बाय और विद। जी हां गाइस, तो जो ये बाय है ये दिखाता है हमारा एजेंट ऑफ एन एक्शन, यानी कोई भी एक्शन, कोई भी काम, काम करने वाला, काम करने वाला उसको बोलते हैं एजेंट ऑफ एन एक्शन। काम करने वाला जो होता है तो वो हमें कौन दिखाता है, ये बाय दिखाता है। जी हां, और उसके बाद अगर हमें दिखाना होता है इंस्ट्रूमेंट ऑफ एन एक्शन, यानी किससे काम करता है, तो उसके लिए इस्तेमाल होगा विद। जैसे एग्जाम्पल से क्लियर होगा, अगर मैं एग्जाम्पल में ले लूं द बियर वाज किल्ड, जी हां, जो भालू है वो मारा गया, किसके जरिए, किसने मारा, किसने मारा, जी हां, हां वो एजेंट कौन था, तो यहां पे एजेंट कौन बना, तो हंटर यहां पे बना एजेंट। तो जब ये एजेंट बना यहां पे तो फिर कौन सा प्रीपोजिशन आएगा, बाय प्रीपोजिशन आएगा। क्यों, यहां पे हमें एजेंट दिखाना है, तो बाय जो है वो कब इस्तेमाल होगा, जब हमें एजेंट ऑफ एन एक्शन दिखाना हो। उसके बाद अगर हमें इंस्ट्रूमेंट दिखाना हो तो सेम एग्जांपल मैंने कंटिन्यू करी है, यहां पे the bear was killed by a hunter, ठीक है, यहां पे तो एजेंट आ गया, लेकिन उसने मारा, हां किस चीज से मारा, हां गन से मारा, तो गन से जब मारा तो ये जो गन है ये क्या है, ये हमारा इंस्ट्रूमेंट है। तो एजेंट डिस्क्राइब करना हो तो, अ, अ, बाय का इस्तेमाल करना है, अगर इंस्ट्रूमेंट को डिस्क्राइब करना हो तो कौन सा आएगा, तो वहां पे विद का इस्तेमाल आए, अ, इस्तेमाल हमें करना है। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। अ, hope you have enjoyed the video very much. Thank you, thanks a lot.